नमस्कार सभी को। ट्रैवल करना इंसान की जीवन का एक बहुत ज़रूरी हिस्सा है। हमारे मन में जब भी यात्रा करने का ख्याल आता है तो indian railway के बारे में ही सोचते हैं। सोचे भी क्यों नहीं, क्योंकि indian railway भारतीयों की लाइफलाइन है, जो हर रोज़ 2.5 करोड़ से ज़्यादा लोगों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाती है। पहले के समय में सभी लोग लोहे से बनी सीट पर बैठकर सफर किया करते थे, लेकिन टेक्नोलॉजी की बढ़ोतरी ने indian railway में बहुत सारे बदलाव किए। एयर कंडीशनर कोचेज, सोने के लिए आरामदायक सीट और ट्रेन में ही स्वादिष्ट खाने की उपलब्धि जैसी सुविधा अब सारी ट्रेन में आ गई है। ट्रेन के अलग अलग कोचेज में विभिन्न तरह की सुविधाएं मिलती हैं और इन सभी का किराया भी अलग होता है। आप सभी ने कोचेज जैसे first class, second class, chair car इत्यादि के बारे में सुना ही होगा और सफर भी किया होगा, लेकिन इन सब का मतलब क्या होता है, चलिए जानते हैं इन सब के बारे में आज के वीडियो में। First class. First class भारतीय रेलवे का सबसे महंगा कोच है। ये कोचेज पूरे तरीके से एयर कंडीशनर होने के साथ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल और प्रीमियम होते हैं। First Class का किराया कभी-कभी एरोप्लेन टिकट से भी ज़्यादा महंगा होता है। इन कोचेज में पर कंपार्टमेंट दो या फिर चार सीट होती हैं और इन कंपार्टमेंट में अन्य कोचेज की तरह साइड लोअर या अपर बर्थ नहीं होते हैं। हर कंपार्टमेंट में दरवाजे होते हैं जिनको आप अंदर से बंद भी कर सकते हैं। आईआरसीटीसी किचन द्वारा First Class के खाने का मेन्यू भी अलग होता है और ये एकमात्र कोच है जिसमें आप अपने पालतू जानवर को भी ले जा सकते हैं। First Class का चार्ट अलग से बनता है और इसमें आपकी मदद के लिए स्टाफ भी मौजूद रहते हैं। Executive class. Executive class को indian railway का बिजनेस क्लास भी कहा जाता है। पूरे तरीके से एयर कंडीशन होने के साथ इसमें चेयर कार की तरह सिर्फ बैठने के लिए सीट होती हैं। इन कोचेज में दाएं एवं बाएं दोनों तरफ दो दो सीट होती हैं। साफ सुथरे वॉशरूम के साथ Executive Class काफी कंफर्टेबल और बीच में चलने के लिए काफी जगह होती है। First Class की तरह इनका किराया भी ज्यादा होता है और ये कोचेज शताब्दी, तेजस और डबल डेकर ट्रेन में ही मौजूद होते हैं। Executive Class में खाने की भी सुविधा होती है जिसका चार्ज टिकट के किराए में ही शामिल कर लिया जाता है। सेकेंड एसी। एयर कंडीशन की सुविधा के साथ सेकेंड एसी का एक कंपार्टमेंट में छह लोग की सीट होती हैं। इनमें कोई मिडिल बर्थ नहीं होता। प्राइवेसी के लिए पर्दे, रीडिंग लैंप्स और थर्ड एसी कोच से ज्यादा सर्विस और कंफर्ट सेकेंड एसी कोच में उपलब्ध कराया जाता है। 48 से चौवन तक की seat capacity second class AC में होती है। Third AC. Third AC coaches middle class भारतीय द्वारा सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाती है। फुल्ली एयर कंडीशन के साथ ये कोचेज वजन में सबसे भारी होती हैं। इन कोचेज में एक कंपार्टमेंट में आठ लोग की सीट उपलब्ध होती है। थर्ड एसी में मिडिल स्लीपिंग बर्थ भी होता है जो सेकंड और फर्स्ट एसी में गायब रहता है। फर्स्ट एंड Second Class की तरह इसमें रीडिंग लैंप नहीं होते और वॉशरूम की सफाई भी कम रहती है। चौसठ से बेहतर सीट वाले ये कोचेज में पर्दे भी नहीं होते और थोड़ा शोर शराबा भी रहता है। Third AC Economy. ये कोचेज थर्ड एसी की तरह होते हैं, बस इनमें साइड सीट में सोने के लिए मिडिल बर्थ जोड़ दी जाती है, जिस वजह से इसमें एक कंपार्टमेंट में नौ लोग आ जाते हैं। थर्ड एसी क्लासेस कुछ दुरंतो ट्रेन्स और गरीब रथ में मौजूद रहते हैं। AC chair car.
चेयर कार पूरे तरीके से एयर कंडीशन होने के साथ इनमें सिर्फ बैठने की सुविधा होती है। एक तरफ तीन और दूसरे तरफ दो चेयर मौजूद होती हैं। ट्रेन जैसे गरीब रथ, डबल डेकर, शताब्दी एक्सप्रेस में चेयर कार क्लास के कोचेज होते हैं। चेयर कार छोटे और दिन के सफर के लिए ज्यादा सही होती हैं। खाना खाने के लिए टेबल और लगेज रखने के लिए ऊपर जगह भी मौजूद होती है। sleeper Sleeper class में एसी नहीं होते और एक कंपार्टमेंट में आठ लोगों के लिए सीट होती है। स्लीपर क्लास में एसी की तरह कांच नहीं होते, बल्कि खुली खिड़कियां होती है जिससे भरपूर सूरज की रोशनी, डस्ट और बारिश के समय पानी मिलते रहता है। स्लीपर कोचेस समर के टाइम बहुत गर्म और विंटर के टाइम बहुत ठंडे हो जाते हैं और इन क्लासेस में सेफ्टी का इतना ख्याल भी नहीं रखा जाता है। स्लीपर क्लास का किराया कम होता है और इनमें लगातार चाय, कॉफी और भेलपूरी बेचने वाला भी आते रहता है। बेहतर सीट वाला ये कोचेज में शोर शराबा भी काफी रहता है। Second sitting non AC two S class एक सस्ता विकल्प है यात्रा करने के लिए। दिन में चलने वाली इंटरसिटी और जन शताब्दी ट्रेनों में ये, ये कोचेज मौजूद होते हैं। तीन सीट बाएं तरफ और तीन सीट दाएं तरफ होने के साथ ये कोचेज रिजर्व और अनरिजर्व दोनों ही होते हैं। जनरल जनरल कोचेज की टिकट सबसे सस्ती होती है और इनमें सीट की भी कोई गारंटी भी नहीं होती है। ये कोचेज में बहुत ज़्यादा भीड़ होने के साथ सुरक्षा का कोई बंदोबस्त भी नहीं होता है। जनरल क्लास की टिकट 24 घंटे के उस सेम रूट के लिए किसी भी ट्रेन जिसमें जनरल कोच हो उसके लिए मान्य होती है। तो आज के वीडियो में इतना ही। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप सबसे ज़्यादा किस क्लास में सफ़र करते हैं। धन्यवाद।